Hello guys, welcome back to my channel, welcome to Finance Market, welcome to another video. इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे Reliance Communication Limited के बारे में, जानने की कोशिश करेंगे कि यानी नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन यानी Monday के दिन से जो स्टार्टिंग होनी है, यानी मैं बात कर रहा हूँ फोर्टीन्थ ऑफ दिसंबर की, तो क्या सिचुएशन इमर्ज हो सकती है, क्या Upper Circuit लगेगा या नहीं लगेगा, इसके ऊपर अपनी एक एजम्पशन लगाने की कोशिश करेंगे। हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ तो कोई भी नहीं बता सकता, मैं भी नहीं बता सकता, कोई भी नहीं बता सकता, लेकिन एजम्पशंस लगाए जा सकते हैं, कुछ अनुमान लगाए जा सकते हैं, उसके लिए ये वीडियो आपको पूरा देखिएगा। तो देखिए, सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा फ्राइडे वाले दिन के क्या सिचुएशन थी। फ्राइडे के दिन की अगर हम बात करें तो ओपन हुआ था टू पॉइंट फोर ज़ीरो के ऊपर, एंड वहाँ से अ, अगर आप देखें तो हाई नहीं बनाता है, लो भी नहीं बनाता है। हालांकि लोअर सर्किट जो बैंड लगा था वो टू पॉइंट टू ज़ीरो का लगा था, Upper Circuit बैंड टू पॉइंट फोर ज़ीरो का लगा था, जो कि उसी के ऊपर ओपन हुआ, उसी के ऊपर क्लोज होता है, राइट। लगभग लगभग फोर पॉइंट थ्री फाइव परसेंट की Upper Circuit लगी थी, यहाँ पे दस परसेंट का Upper Circuit नहीं लगा था। इसके अलावा अगर आप देखें तो यहाँ पे जो टोटल क्वांटिटीज़ ट्रेड करी गई एनएसई के ऊपर, वो आपको मैं यहाँ दिखा देता हूँ। डायरेक्टली N S E India dot com पे लेके आया हूँ आपको। और अगर आप देखें तो यहाँ पे twenty two lakh ninety seven thousand one hundred ninety four quantities trade करी गई, जिसमें से अगर आप देखें तो पूरी की पूरी क्वांटिटीज़ डिलीवरेबल क्वांटिटीज़ के अंदर आ गई, यानी पूरी की पूरी क्वांटिटीज़ बाई कर ली गई, यानी हंड्रेड परसेंट। अब इसको परसेंटेज में टर्न, टर्न करेंगे तो हंड्रेड परसेंट डिलीवरी उठाई गई। यहाँ पे आप लोगों का ध्यान मैं अट्रैक्ट करना चाहूँगा कि ये twenty two lakh ninety seven thousand one hundred ninety four quantities जो ये ट्रेड करी गई हैं, ये पूरी की पूरी क्वांटिटीज़ बाई करी गई हैं और पूरी की पूरी क्वांटिटीज़ किसी ने अकेले ने नहीं बल्कि जितने लोगों ने सेल किया उतनी की उतनी पूरी क्वांटिटीज़ यहाँ बाई कर ली गई। लेकिन यहाँ सवाल उठता है कि इतनी सारी कम क्वांटिटीज़ क्यों, सिर्फ twenty two lakh ninety seven thousand one hundred ninety four ही क्यों, करोड़ों में क्यों नहीं? मैं आपको हिस्टोरिकल information में लेके चलूँगा, हिस्टोरिकल information के, अ, टैब सेक्शन में, और वहाँ से हम लोग तलाशने की कोशिश करेंगे कि क्या सिचुएशन लास्ट के कुछ दिनों में देखने को मिली। लास्ट के वन मंथ के डेटा को एनालाइज करने की यहाँ कोशिश करेंगे। अगर आप देखें तो आपके सामने, अ, ट्वेल्थ नवंबर 2020 से लेके ट्वेल्थ दिसंबर 2020 तक का डेटा ये आपके सामने है। अगर इन सब में ऑब्जर्व करें तो वॉल्यूम के सेक्शन में अगर आप देखें, वॉल्यूम के कॉलम में, तो सबसे हाईएस्ट जो वॉल्यूम ट्रेड होता है वो है five crore five crore twenty four lakh forty four thousand eight hundred fifty three, जो कि ट्रेड होता है आपका टेंथ दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी को, थर्सडे के दिन, राइट। इससे पहले अगर हम देखें तो twenty two lakh eighteen thousand two hundred eighty seven, right. तो ये एक बुल रन सिचुएशन में काफ़ी कम इसके अंदर वॉल्यूम हम लोगों को ट्रेड होता हुआ देखने को मिला। तो ऐसा क्यों? देखिए यहाँ पे एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि ये जो जो क्वांटिटीज़ आप देख रहे हैं twenty two lakh ninety seven thousand one hundred ninety four और ये जो प्राइस आप देख रहे हैं टू पॉइंट फोर ज़ीरो की, ऐसा नहीं है कि इस प्राइस के ऊपर आपको बायर्स नहीं मिलेंगे, राइट। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इस प्राइस के ऊपर आपको बायर्स नहीं मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे, ऐसा नहीं है। लेकिन इसके बावजूद भी इतनी कम क्वांटिटीज़ ट्रेड करी गई, इसका क्या इंडिकेशन हो सकता है? आपको पता है इसका इंडिकेशन जहाँ तक मुझे ऐसा लगता है कि लोगों को अभी भी इसके अंदर अनुमान है, लोगों का विश्वास है, लोगों को ऑब्जर्व हो रहा है, लोगों को फील हो रहा है कि अभी इसकी प्राइस जो है 2.40 से बहुत ऊपर जा सकती है, जिसकी वजह से लोग अभी होल्ड करके बने हुए हैं। ऐसा नहीं है कि 2.40 के नीचे जब ये ट्रेड हो रहा था तो इसके अंदर बायर्स नहीं थे, बायर्स थे और सेलर्स भी थे, लेकिन सेलर्स वहाँ पे एग्जिट कर देते पूरी तरीके से, डिस्पोज ऑफ कर देते, तो शायद ये 2.40 के ऊपर आ ही नहीं पाता। और अभी भी वही सिचुएशन है, 2.40 के ऊपर अभी भी बना हुआ है, सस्टेन करके रखा है। इसका मतलब ये है कि 2.40 के ऊपर भी बहुत सारे बहुत सारे सेलर्स पड़े हुए हैं, लेकिन पूरे के पूरे डिस्पोज ऑफ नहीं कर सकते। अगर पूरा कर दिया तो डेफिनेटली ये लोअर सर्किट लग जाएगा, जो कि चांसेस बहुत बहुत कम है। ऐसा इसलिए मैं बोल पा रहा हूँ क्योंकि एक बुल रन मार्केट अभी चल रही है और आपको पता है रिलायंस इंफ्राटेल, जो कि Reliance Communication Limited की एक हंड्रेड परसेंट ओन सब्सिडरी है, जो कि जिसको एनसीएलटी ने रिलायंस जियो के लिए अप्रूव कर दिया है कि उसकी फाइबर और जो भी टावर का पूरा you know जो इन्वेंट्री है पूरा का पूरा रिलायंस जियो लेने वाला है। ये बात रिलायंस कम्युनिकेशन ने बीएसई को फाइलिंग करते समय अपडेट किया था लास्ट के कुछ दिन पहले, राइट। तो इन बातों को देख करके आपको ये चीज़ तो ज़रूर सोचना चाहिए कि ये twenty two lakh ninety seven thousand one hundred ninety four quantities buy करी गई, इससे और ज़्यादा क्वांटिटीज़ बाई करी जा सकती थी।
यानी इसको दूसरे तरीके से उल्टा अगर बोलें तो इससे और ज़्यादा क्वांटिटी सेल ऑफ करी जा सकती थी, लेकिन नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? Because लोगों को अभी 2.40 से उम्मीद है कि वो 5.40 भी जा सकता है, 10.40 भी जा सकता है, लोगों को ऊपर। लेकिन एक बात आप नोटिस करिएगा, दे, देखिएगा, आपको केयरफुल रहना है, वो ये है कि जैसे जैसे 2.40 से ऊपर की तरफ लीड करेगा, राइट, जैसे जैसे ऊपर जाएगा आप देखिएगा इसके अंदर सेल, अ, सेलिंग जो है वो धीरे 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 धीरे, अ, बनी रहेगी। आप ऐसा नहीं है कि सेलिंग बिल्कुल ही अचानक कम हो जाएगी या फिर अचानक बढ़ सकती है, लेकिन कम नहीं होगी, इस बात को नोट करना, बढ़ेगी ज़रूर। और करेक्शन होने के चांसेस भी आने वाले टाइम में हो सकते हैं, क्योंकि डेली बेसिस पर अगर आप देखेंगे, मैं आपको Moneycontrol पे लेके चलूँगा, वहाँ से बताना चाहूँगा कि डेली बेसिस पे इसका आर एस I level क्या चल रहा है और जो कि क्या इंडिकेट कर रहा है। डेली बेसिस पर अगर आप इसका आर एस I देखेंगे तो 82.61 है, जो कि आप देखें तो 80 से ज़्यादा है, एक ओवरबॉट सिचुएशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, राइट। वहीं अगर आप मंथली बेसिस पे देखोगे तो ये बहुत ही ज़्यादा बेरिश इंडिकेटर शो कर रहा है आर एस I. तो यहाँ से तो पता चल रहा है कि बहुत ज़्यादा बेरिश है। लेकिन ओवरऑल अगर देखें तो सिचुएशन इमर्ज होती हुई दिखेगी पॉजिटिव साइड से, लेकिन फिर भी आने वाले टाइम में कुछ दिनों में, 2 दिन या 3 ट्रेडिंग सेशन में इसके अंदर करेक्शन आप लोगों को देखने को मिल सकता है और उसे घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर सिचुएशन पॉजिटिव बनी रही तो डेफिनेटली ये ऊपर की तरफ जे कर्व बनाता हुआ चढ़ेगा, जैसा कि लास्ट टाइम बनाया था और हाई बनाया था 3.45 का, और अपने 52 वीक हाई से 2.45 लगभग मैं इसे मानूं तो 2.45 और 3.45 के बीच का डिफरेंस निकालेंगे तो 1 रुपये का डिफरेंस है 52 वीक हाई को टच करने में। सो, अगर 20% का अगर यहाँ Upper Circuit लगा होता, अगर 20% का Upper Circuit लगा होता तो डेफिनेटली 2 से 3 सेशन में ये अपने, अ, 3 या 4 सेशन के अंदर अपने 52 वीक हाई को भी ब्रेक कर चुका होता। लेकिन गॉड नोज 20%, अ, 10% का यहाँ पर सर्किट नहीं लगा, 10% का Upper Circuit हो सकता है आने वाले 1-2 दिन ट्रेडिंग सेशन में लग जाए। अगर सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक, बहुत ही ज़्यादा बुलिश रहती, रहती है तो आप मान के चलो इसके अंदर 10% भी Upper Circuit लग सकता है, right. It all depends on the, uh, demand and supply. Higher the demand, higher the, uh, मतलब डिमांड ज़्यादा होगी तो डेफिनेटली उसकी प्राइस ऊपर की तरफ बढ़ेगी और उसके लिए Upper Circuit लग सकता है। तो ये एक तरीके से, अ, जैसा आप, आप लोगों को भी जो लगता है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अ, मुझे तो ऐसा दिखता है कि इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा, अ, बाइंग क्वांटिटीज़, अ, क्यू में लगी होंगी Monday के दिन, और इसके अंदर एक यूसी लगने के चांसेस पूरे पूरे मुझे दिख रहे हैं। आपको क्या लगता है आप भी मुझे शेयर कर सकते हैं अपने आइडिया को, अपने एजम्पशन को।
एंड uh, जो कुछ ये बता रहा हूँ हो सकता है ये गलत ही हो जाए, कोई ज़रूरी नहीं है कि मेरी बातें सही निकले, बिल्कुल गलत हो सकती है। मैं उस चीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए रेडी हूँ। So I hope you like this. आपको कुछ मोटिवेशन, कुछ पॉजिटिव साइड से कुछ फीलिंग मिली होगी। And if this is so then please let me know. And if you are new to Finance Market please subscribe करके चैनल को हिट कर लो, उससे नोटिफिकेशंस आपको मिलेंगी और आप सबसे पहले हर वीडियोस की, हर वीडियोस को देख पाएंगे। और दूसरी चीज़ ये है कि अगर आपको Demat Account ओपन कराना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, वहाँ एक आपको लिए, आपके लिए लिंक है, लिंक को क्लिक कर, करके आप upstox के अंदर Account ओपन करा सकते हैं। Okay, so take care, next time I will see you.